रविशंकर का जन्म 7 अप्रैल 1920 को बनारस में एक बंगाली ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनके पिता श्याम शंकर चौधरी शुरुआत में अंग्रेजों के अधीन एक स्थानीय बैरिस्टर के रूप में सेवा करते थे। उसके बाद वे एक वकील के तौर पर लंदन में काम करने चले गए। युवा रविशंकर का लालन पालन उनकी मां विसालक्षी रत्नम ने ही किया। रविशंकर 8 साल की उम्र तक अपने पिता से नहीं मिले थे और फिर वे अपने बड़े भाई के साथ रहने लगे। उनके बड़े भाई उदय शंकर उस समय के एक प्रसिद्ध नर्तक थे। शंकर ने संगीत का अध्ययन किया और 1930 में अपने भाई के नृत्य मंडली के सदस्य के रूप में शामिल हो गए। उन्होंने 10 साल की उम्र से इस नृत्य मंडली के साथ अमेरिका और यूरोप के कई दौरे किए और एक नर्तक के रूप में कई यादगार प्रदर्शन दिए। रविशंकर को अपने जीवन में sitar से काफी सालों बाद परिचित हुए थे, जब वह 18 वर्ष के थे। यह सब कोलकाता में एक संगीत कार्यक्रम में शुरू हुआ, जहां उन्होंने अमिया कांति भट्टाचार्य को शास्त्रीय वाद्य यंत्र बजाते हुए सुना। उनके प्रदर्शन से शंकर इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने ने फैसला किया कि उन्हें भी भट्टाचार्य के गुरु उस्ताद इनायत खान से कैसे भी sitar सीखना ही होगा और यही वो पल था जब उनके जीवन में sitar आया और शंकर के साथ तब तक रहा जब तक उन्होंने अंतिम सांस नहीं ली। पंडित रविशंकर एक भारतीय संगीतकार और कंपोजर थे, जिन्हें पूरी दुनिया में भारतीय शास्त्रीय वाद्ययंत्र sitar को लोकप्रिय बनाने के लिए जाना जाता है। पश्चिम में ये और भी लोकप्रिय थे। ऐसा कहा जाता है कि रविशंकर के संगीत में आध्यात्मिक शांति छिपी थी, जो सुनाने वाले के दिल में उतरती थी। 90 साल की उम्र में भी उनमें संगीत का जुनून जरा भी कम नहीं हुआ था। एक interview में जब उनसे पूछा गया कि आप 91 साल की उम्र में भी जवान व्यक्ति जैसा जोश कहाँ से लाते हैं, तो उन्होंने कहा, भले ही मेरा शरीर 91 साल का हो गया है पर मेरा मन अभी भी जवान है। अपने गुरु उस्ताद इनायत खान के नेतृत्व में sitar बजाना सीखने के बाद वह मुंबई चले गए, जहां उन्होंने इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन के लिए काम किया। वहां शंकर ने 1946 तक बैले के लिए संगीत की रचना की। उसके बाद 1950 में रविशंकर को नई Delhi radio station All India Radio के निर्देशक बनने का मौका मिला और इस पद को उन्होंने 1956 तक संभाला। ऑल इंडिया रेडियो में अपने समय के दौरान शंकर ने ऑर्केस्ट्रा के लिए मिश्रित sitar, पश्चिमी शास्त्रीय वाद्ययंत्र और भारतीय वाद्ययंत्रों के साथ कई धुनों की रचना की। इसके अलावा इस अवधि के दौरान उन्होंने अमेरिकी मूल के वायलिन वादक यहूदी मेनुहिन के साथ भी संगीत का प्रदर्शन और लेखन शुरू किया।
वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में उन्होंने सोवियत संघ में प्रदर्शन किया। उसके बाद 1956 में उन्हें प्रदर्शन के लिए पश्चिम में जाना पड़ा। पश्चिम के एडिनबर्ग फेस्टिवल और रॉयल फेस्टिवल हॉल जैसे प्रमुख कार्यक्रमों में उन्होंने बेहतरीन संगीत का प्रदर्शन दिया, जिसके फलस्वरूप भारत के बाहर भी प्रशंसा होने लगी और वह दुनिया भर में प्रसिद्ध हो गए। उन्नीस सौ चौवन में रविशंकर ने सोवियत संघ में अपना गायन दिया दिया। 1956 में उन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका और पश्चिमी यूरोप में अपने संगीत की मधुरता का पदार्पण किया। साथ ही उनकी लोकप्रियता में मदद करने के वाला वह अंक भी था जो प्रसिद्ध भारतीय फिल्म निर्देशक सत्यजीत रे के लिए रविशंकर ने लिखा था। पहले से ही पश्चिमी दुनिया में भारतीय संगीत के एक राजदूत रहे शंकर ने 1960 के दशक में इस भूमिका को बखूबी निभाया। उस दशक में लोगों ने मोंटेरे पॉप फेस्टिवल में शंकर के प्रदर्शन को देखा, जिसने उनकी प्रसिद्धि को और अधिक बढ़ा दिया। 1986 में भारतीय संगीत में उनके महान योगदान के लिए उन्हें तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री राजीव गांधी द्वारा राज्यसभा के लिए नामित किया गया था। उन्होंने 12 मई 1986 से 11 मई उन्नीस सौ बानवे तक भारतीय संसद के उच्च सदन के सदस्य के रूप में कार्य किया। जून 1966 में लंदन में एक कार्यक्रम के चलते प्रसिद्ध बैंड बीटल्स के सदस्य जॉर्ज हैरिसन से रविशंकर की मुलाकात हुई। हैरिसन शंकर से खूब प्रभावित हुए और उससे मित्रता की। फिर हैरिसन खुद ने रविशंकर से sitar का पाठ लेना शुरू किया। इस मित्रता ने तुरंत शंकर और भारतीय संगीत को पश्चिम में अभूतपूर्व लोकप्रियता दिलाई। हैरिसन ने अपने प्रसिद्ध बैंड बीटल्स में sitar की शुरुआत की, जिसने राग रॉक के रूप में जाने जाने वाले संगीत की एक नई शैली को जन्म दिया। बाद में हैरिसन ने रविशंकर के निर्माता के रूप में काम करना शुरू दिया। वह हैरिसन ही थे जिन्होंने खुद पंडित रविशंकर को the godfather of world music के रूप में संबोधित किया था। हैरिसन से 23 साल बड़े शंकर ने अपने रिश्ते को पिता और एक बेटे के रिश्ते की तरह बताया था। 1941 में रविशंकर ने अन्नपूर्णा देवी नाम की महिला से शादी की। शादी के एक वर्ष बाद रविशंकर के पहले बच्चे शुभेंद्र शंकर का जन्म हुआ। 1940 के दशक से रविशंकर का कमला शास्त्री नामक एक नर्तकी के साथ प्रेम संबंध था और यह उनकी शादी के लिए घातक साबित हुआ, जो सब कुछ खत्म कर गया।
उन्नीस सौ इक्यासी में उन्होंने कमला शास्त्री के साथ अपने रिश्ते को तोड़ दिया और न्यूयॉर्क की एक कॉन्सर्ट निर्माता सू जोन्स के साथ एक नया संबंध शुरू कर दिया। 1986 में यह रिश्ता भी समाप्त हो गया। उसके बाद रविशंकर ने सुकन्या राजन नाम की महिला से शादी की। इस दंपत्ति की एक बेटी है, जिसका नाम अनुष्का शंकर है। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में रविशंकर के बेटे शुभेंद्र शंकर की निमोनिया से मृत्यु हो गई। अपने बेटे की मृत्यु के बाद रविशंकर कुछ ज्यादा आध्यात्मिक हो गए और इस हादसे के बाद से उन्होंने नॉन वेज खाना छोड़ दिया। पंडित रविशंकर को मिले चुनिंदा अवार्ड्स। इस प्रसिद्ध sitar वादक को चौदह डॉक्टरेट और डिसिकोट्टम सहित दुनिया भर से कई पुरस्कार और सम्मान प्राप्त हुए हैं। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ बासठ में उन्हें भारत के संगीत, नृत्य और नाटक के राष्ट्रीय अकादमी द्वारा नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पद्म भूषण उन्नीस सौ सड़सठ में रविशंकर को भारत के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पद्म विभूषण भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण उन्हें वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में दिया गया। भारत रत्न उन्नीस सौ निन्यानवे में इस महान sitar वादक को देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ग्रैमी अवार्ड रविशंकर ने अपने जीवनकाल में पाँच ग्रैमी पुरस्कार जीते। उन्नीस सौ सड़सठ में यहूदी मीनुहिन के साथ उनके सहयोगी एल्बम ने बेस्ट चैम्बर म्यूजिक परफॉर्मेंस के तहत ग्रैमी जीता। उन्नीस सौ तिहत्तर में कॉन्सर्ट फॉर बांग्लादेश के लिए एल्बम ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीता। 2002 में उनके album full circle Carnegie Hall 2000 के लिए सर्वश्रेष्ठ विश्व संगीत एल्बम पुरस्कार जीता। 2013 में द लिविंग रूम सेशंस के लिए एक बार फिर सर्वश्रेष्ठ विश्व संगीत एल्बम के तहत पुरस्कार जीता। लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड उन्हें पचपनवें वार्षिक ग्रैमी अवार्ड्स में इस प्रतिष्ठित पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पंडित रवि शंकर की मृत्यु। रविशंकर का 11 दिसंबर 2012 को सैन डिएगो, कैलिफोर्निया में बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। संगीतकार कथित तौर पर ऊपरी श्वास और हृदय रोगों से पीड़ित थे और इसी वजह से उन दिनों में उनके हृदय वाल्व को बदलने के लिए सर्जरी की गई थी। उनका आखिरी प्रदर्शन कैलिफोर्निया के टेरेस थिएटर में उनकी बेटी के साथ संपन्न हुआ था। उनकी बेटी अनुष्का शंकर एक sitar वादक के साथ-साथ संगीतकार भी हैं। रविशंकर की विरासत को अब इसी प्रतिभाशाली संगीतकार ने आगे बढ़ाया है।
आशा करते हैं आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।